Welcome to current Shiksha. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। आज इस वीडियो में हम परीक्षा में पूछे गए प्रश्न जो कि previous year question है उनको हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। और आज हम लोग 123 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और ये क्वेश्चन आंसर की पहली क्लास होगी। इसके बाद दो क्लासेस और आएंगी जिसमें हम लोग 300 क्वेश्चंस को कवर करने वाले हैं। और ये क्वेश्चन जो है जो अभी तक कंटेंट पढ़ा है उस पर बेस्ड है और या फिर जो उसमें कवर नहीं किया गया है उसके अलावा जो क्वेश्चन बने हैं वो यहाँ पर लिए गए हैं और ये एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आप लोग इसका पीडीएफ चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप लोग उसको ज्वाइन कर लें। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। इसके अलावा जो कंटेंट का क्लासेस है वो कंप्लीट लगभग हो गया है, अभी एक दो क्लासेस और होंगी, उसके बाद जो है कंप्लीट static GK आपका कवर हो जाएगा और आपको हर एग्जाम में यहाँ से फ़ायदा होगा। तो आप लोग चैनल को ज़्यादातर शेयर करें, वीडियो को भी शेयर करें, आप लोग अपना सपोर्ट ज़रूर बनाए रखें। आइए आज की शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पर हम लोग जो है परीक्षा में जो प्रश्न पूछे गए हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, और ये जो है यूट्यूब चैनल है, आप लोग इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर है, छम नृत्य जो है कहाँ का है? तो छम नृत्य जो है ये हिमाचल प्रदेश का है। जो वीडियो है यहाँ पर नृत्य वाली उसमें ये सब कवर भी किया गया है और कुछ एक्स्ट्रा है वो यहाँ पर हम लोग कवर कर लेंगे। छम नृत्य हिमाचल प्रदेश का है और ये कब किया जाता है? तो बौद्धों के द्वारा बुरी आत्माओं से बचने के लिए इसको किया जाता है छम नृत्य, ध्यान रखें। दूसरा क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश का एक नृत्य होता है जिसको खेल नृत्य भी कहा जाता है, ये होता है थोड़ा नृत्य, ये होता है खेल नृत्य हिमाचल प्रदेश का है। नेक्स्ट है, गोटीपुआ पारंपरिक नृत्य कहाँ का है? गोटीपुआ उड़ीसा का है। नेक्स्ट है, कालाश्रम संस्था की स्थापना किसने की थी? कलाश्रम संस्था की स्थापना किसने की है? तो यहाँ पर पंडित बिरजू महाराज जो हैं इन्होंने कलाश्रम संस्था की स्थापना की है। पंडित बिरजू महाराज जो हैं लखनऊ घराना से संबंधित हैं और इनको पद्म विभूषण अठारह सौ उन्नीस सौ छियासी में दिया गया था। पांचवा क्वेश्चन है, धानगर नृत्य जो है किसके द्वारा किया जाता है? तो धानगर नृत्य जो है सेफर्ड समुदाय के द्वारा किया जाता है, गोवा का नृत्य है और इसको जो है नवरात्रि के टाइम पर किया जाता है। इसके अलावा फुगड़ी देखनी नृत्य भी गोवा के हैं, ये भी ध्यान रखें। नेक्स्ट है, कर्मा नृत्य कहाँ का है? तो कर्मा नृत्य जो है झारखंड में फेमस है, यहाँ से क्वेश्चन बहुत बार आया है। इसके अलावा पोपीर नृत्य, भवाई नृत्य और सत्रिया जो डांस है ये यहाँ पर हैं। पोपीर नृत्य अरुणाचल प्रदेश का है, भवाई नृत्य जो है गुजरात का है, सत्रिया असम का है, क्लासिकल डांस है। ध्यान रखें नवीनतम क्लासिकल डांस सत्रिया है जिसको शंकर देव ने विकसित किया है। नेक्स्ट है, पंथी नृत्य कहाँ का है? छत्तीसगढ़ का है। इसके अलावा छत्तीसगढ़ के राउत नाच, पिंडवानी नृत्य और हरेली, ये सब जो हैं छत्तीसगढ़ के हैं, ध्यान रखें। नेक्स्ट है नाट्य शास्त्र जो है इसमें कितनी शैलियों का वर्णन किया गया है? तो भारत की जो आठ नृत्य शैलियाँ हैं, जो कि आठ हैं, इनको नाट्य शास्त्र में यहाँ पर इनके बारे में बताया गया है। जब हम लोगों ने नृत्य वाली क्लास देखी थी उसमें सबसे पहले आपको यही बताया था कि नाट्य शास्त्र में जो है भारतीय नृत्य शैलियाँ दी गई हैं और ये आठ हैं। नाट्यशास्त्र भरत मुनि के द्वारा लिखा गया है। और त्रिभंगा मुद्रा जो है इसका संबंध ओडिसी नृत्य से है, ये भी ध्यान रखें। त्रिभंगा मुद्रा का संबंध ओडिसी नृत्य से है, ध्यान रखें। हमारा क्लासिकल डांस है ओडिसी नृत्य। नेक्स्ट है जगोई नृत्य कहाँ का है? तो जगोई नृत्य मणिपुर का है। इसके अलावा मणिपुर के कौन से नृत्य हैं? थांगटा मार्शल आर्ट है वहाँ का, पुंगचोलम और लाई हरोबा मणिपुर के फेमस डांस हैं। नेक्स्ट है उड़ीसा में कठपुतली नृत्य को क्या कहा जाता है? तो जो उड़ीसा में कठपुतली नृत्य होता है इसको कुंधेई कहा जाता है, कुंधेई इसको कहते हैं, ध्यान रखें। नेक्स्ट है महिलाएं तोते की भांति नृत्य करती हैं, इसको क्या कहते हैं? सुआ नृत्य होता है। सुआ नृत्य जो है, तोता का जो नाम है ये सुआ होता है, तो महिलाएं जो तोते की भांति नृत्य करती हैं इसको सुआ नृत्य कहा जाता है। नेक्स्ट है मधुबनी चित्रकारी कहाँ की फेमस है? तो मधुबनी चित्रकारी जो है बहुत बार पूछी गई एग्जाम में, मिथिला प्रदेश की है। इसका जीआई टैग बिहार के पास है, ध्यान रखें आप। मधुबनी बिहार में एक जिला भी है, वहीं का ये फेमस है चित्रकारी है। इसके अलावा तंजौर कला तमिलनाडु की है, कहाँ पर है? तंजावुर में यहाँ पर है। और तंजावुर में ही बृहदेश्वर मंदिर है जिसको चोल वंश के शासकों के द्वारा बनवाया गया था। पटचित्र उड़ीसा का फेमस है और कालमे जुथु जो है ये केरल का यहाँ पर चित्रकारी है, कालमे जुथु केरल का है, ध्यान रखें। नेक्स्ट है ये क्वेश्चन जो है सारे एग्जाम में आए हैं तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, रिपीट भी यहाँ से होते ही हैं। गमोचा एक सांस्कृतिक प्रतीक कहाँ का है? तो गमोचा असम का है और इसको जो है हाल ही में जीआई टैग भी मिला था, तो ये ध्यान रखें। और असम का पुराना नाम पूछता है एग्जाम में, कामरूप था। असम का पुराना नाम कामरूप है। और गमोचा एक सांस्कृतिक प्रतीक है, कहाँ का? एक अंगोछा होता है टाइप का, ये असम का है। नेक्स्ट पोनंग लोक नृत्य अरुणाचल प्रदेश का है, ध्यान रखें, पोनंग लोक नृत्य अरुणाचल प्रदेश का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो हमारा नवा क्लासिकल डांस है ये क्या है? तो हमारा ninth classical dance Chhau dance है और उड़ीसा, झारखंड और वेस्ट बंगाल में ये होता है। इसके अलावा जो है कुछ मार्शल आर्ट यहाँ पर दिए गए हैं। लाजिम जो है महाराष्ट्र में होता है, भवई गुजरात का है, कलारीपट्टू केरल का है और मणिपुर का थांगटा है। ये सब जो है मार्शल आर्ट हैं, ध्यान रखें। और जो हमारा छऊ नृत्य जो नवा क्लासिकल डांस है इसको संस्कृति मंत्रालय के द्वारा मान्यता दी गई है, ध्यान रखें। वैसे तो आठ हैं लेकिन संस्कृति मंत्रालय के अनुसार नौ हैं। नेक्स्ट है जवारा नृत्य कहाँ का है? तो ये हो जाएगा मध्य प्रदेश का। जवारा नृत्य मध्य प्रदेश का है। नेक्स्ट है ढीमसा नृत्य कहाँ का है? तो ढीमसा हमारा आंध्र प्रदेश का हो जाएगा। ये सब डिटेल में जो है वीडियोज़ अगर आप लोग देखेंगे स्टार्टिंग से तो आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। पहली ही क्लास में जो है हम लोगों ने क्लासिकल डांस किया था और उसके बाद जो है तीसरी क्लास में जो है यहाँ पर जो नृत्य हैं वो कवर किए गए हैं। तो आप लोग उसको प्लेलिस्ट बनी हुई सर्च करें, वहाँ पर आपको पूरा कंप्लीट एक तरफ से भी मिल जाएगा। इसके अलावा आंध्र प्रदेश के वीरनाट्यम, भामाकल्पप और छड़ी नृत्य और धीमसा नृत्य जो है आंध्र प्रदेश के हैं, ध्यान रखें। नेक्स्ट है डमहल नोक लोक नृत्य जो है कहाँ का है? तो ये हो जाएगा जम्मू कश्मीर का। इसके अलावा जम्मू कश्मीर के फेमस हैं रऊफ़ और हिकत, जम्मू कश्मीर के हैं, ध्यान रखें। नेक्स्ट है बांस नृत्य कहाँ का है? तो बांस नृत्य जो है इसको चिरऊ नृत्य भी कहा जाता है और ये मिज़ोरम में होता है। इसके अलावा चापचार कूट जो महोत्सव है ये भी मिज़ोरम में होता है, उसी टाइम पर ये डांस होता है, ध्यान रखें। लक्षद्वीप टापू का प्रसिद्ध नृत्य कौन सा है? तो यहाँ पर कोलकाली और परिचकली, कोलकाली और परिचकली जो हैं ये लक्षद्वीप के फेमस हैं। इसके अलावा अगर लक्षद्वीप ऑप्शन ना दे रखेगा तो ये केरल का भी हो जाएगा कोलकाली, ये भी ध्यान रखें क्योंकि ये लक्षद्वीप केरल के पास में ही पाया जाता है। नेक्स्ट है कुछ फेमस कलाकार हैं, इनके जो डांस फॉर्म है ये दिए गए हैं। माधवी मुग्दल जो हैं उड़ीसी से संबंधित हैं, नंदिनी सिंह कथक से संबंधित हैं, राधा रेड्डी कुचिपुड़ी की फेमस कलाकार हैं और शाश्वती सेन कथक की हैं। भरतनाट्यम की प्रमुख हैं रुक्मणी देवी, टी बाला सरस्वती, पद्मा सुब्रमण्यम, वैजयंतीमाला और लीला सैमसन। तो ये जो हो जाएंगी भरतनाट्यम की हो जाएंगी। पद्मा सुब्रमण्यम और वैजयंतीमाला बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस बार इनको जो है पद्म विभूषण भी दिया गया है, ये भी आप ध्यान रखें, तो ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। लूर नृत्य कहाँ का है? तो लूर नृत्य जो है ये राजस्थान का है, आपको पहले भी बताया गया है, ध्यान रखें। नेक्स्ट है बिहार की पारंपरिक छड़ कठपुतली को क्या कहा जाता है? तो इसको कहते हैं यमपुरी। तो जो कठपुतली डांस है यहाँ पर बिहार का, इसको कहा जाता है यमपुरी। इसके अलावा कुंथेही तो आपको पहले ही बता चुके हैं, ये उड़ीसा का कठपुतली डांस है और तमिलनाडु में यही डांस जो है बोमलट्टम के नाम से फेमस है, ये भी कठपुतली डांस होता है, ध्यान रखें, तीनों एग्जाम में आ चुके हैं। नेक्स्ट है भाड़ पत्थर नाटक कहाँ का है? तो ये हो जाएगा जम्मू कश्मीर का। भाड़ पत्थर नाटक जो है जम्मू कश्मीर में होता है। बिरहोर नृत्य झारखंड में होता है, ध्यान रखें।
भूतड़ा कोला, भूतड़ा कोला जो है यहाँ पर कर्नाटक में होता है और ये जो है इसमें होता यह है कि जलते हुए कोयले पर इसमें चलते हैं लोग और इसी को जो है भूतड़ा कोला कहा जाता है। अगर यही चीज़ राजस्थान में होती है तो इसको जो है राजस्थान में बीकानेर में होती है यही चीज़ और इसको करता है जसनाथी संप्रदाय। ये भी ध्यान रखें, एग्जाम में पूछा भी गया है कि राजस्थान में जो है भूतड़ा कोला जो कोयले पर चलते हैं कहाँ पर होता है, कौन सा संप्रदाय करता है, तो जसनाथी संप्रदाय करता है, बीकानेर में इसका आयोजन होता है। बोलक आर्ट नृत्य जो है कर्नाटक का है, ध्यान रखें, बोलक आर्ट नृत्य। नेक्स्ट है दलखई लोक नृत्य कहाँ का है, तो ये हो जाएगा उड़ीसा का दलखई। होजागिरी त्रिपुरा का है, ध्यान रखें। नेक्स्ट है मौ माता नृत्य कहाँ का फेमस नृत्य है, तो मौ माता जो मैं माता नृत्य जो है त्रिपुरा का फेमस है, इसको कलोई समुदाय के द्वारा किया जाता है। इसके अलावा त्रिपुरा में केर पूजा, होजागिरी और गरिया पूजा जो है ये होती है, ये यहाँ पर फेमस नृत्य हैं। नेक्स्ट है तेरा ताली कहाँ का फेमस है, तो तेरा ताली जो है राजस्थान का फेमस डांस है। इसके अलावा राजस्थान में कालबेलिया, घूमर, गीदड़ और गैर जो नृत्य हैं ये होते हैं। नेक्स्ट है वीर गासे नृत्य कहाँ का फेमस है, तो ये कर्नाटक का हो जाएगा वीर गासे। इसके अलावा कर्नाटक में जो दशहरा मैसूर में होता है इसको कहा जाता है नाडा हब्बा। इसके अलावा जो है बोलाक, यक्षगान, करगा, ढोलू कुनीता जो है कर्नाटक के लोक नृत्य हैं, यहाँ पर ध्यान रखें। नेक्स्ट है पोवाड़ा नृत्य महाराष्ट्र का है। महाराष्ट्र में और होते हैं लावड़ी, लेजिम और तमाशा, ये यहाँ के फेमस डांस हो जाएंगे महाराष्ट्र के। नेक्स्ट है कोलकाली लोक नृत्य कहाँ का है, लक्षद्वीप में भी होता है और केरल में भी होता है, पहले भी बताया गया है। नेक्स्ट है तिलाना शब्द जो है यहाँ पर पूछा गया था क्वेश्चन, तिलाना शब्द जो है किससे संबंधित है, किस डांस फॉर्म से संबंधित है, तो तिलाना जो शब्द है हमारा ये संबंधित है भरतनाट्यम से। जब भरतनाट्यम की जब शुरुआत होती है डांस करने की तब जो है इसको तिलाना कहा जाता है, और जब समाप्ति होती है भरतनाट्यम की तो इसको अलारिपू कहते हैं। ये दोनों पॉइंट आप ध्यान रखें। नेक्स्ट है मीनाक्षी श्रीवास्तव किससे संबंधित है, तो ये भरतनाट्यम से संबंधित हो जाएंगे, मीनाक्षी श्रीवास्तव भरतनाट्यम से संबंधित हैं। नेक्स्ट है रणमाले लोक नृत्य जो है कहाँ का है, गोवा का हो जाएगा। नेक्स्ट है सोवना नारायण जो हैं कथक की फेमस कलाकार हैं। ये सारे क्वेश्चन हैं, हमने यहाँ पर जो है शॉर्ट नोट्स के इनको बना लिया है, तो आप लोग ध्यान से देखिए इसको। धगारी गजा लोक नृत्य जो है गांधारी धंगारी, धंगारी गाजा लोक नृत्य महाराष्ट्र का है, ध्यान रखें। घेरिया नृत्य गुजरात का फेमस है, घेरिया गुजरात का है। इसके अलावा गरबा भी गुजरात का है, जिसको यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर में शामिल किया गया है, ध्यान रखें। चूपाट लोक नृत्य जो है कहाँ का है? सिक्किम का है और इसको लेप्चा समुदाय के द्वारा किया जाता है। चूपाट लोक नृत्य सिक्किम का है, ध्यान रखें। नेक्स्ट है जवाहरलाल नेहरू नृत्य अकादमी कहाँ पर स्थित है? तो ये हो जाएगी इम्फाल मणिपुर में जवाहरलाल नेहरू नृत्य अकादमी स्थित है। कमशले नृत्य जो है कहाँ का है? तो ये कर्नाटक का हो जाएगा। कमशले नृत्य कर्नाटक का फेमस है। रिखिमफाड़ा जो है अरुणाचल प्रदेश का नृत्य है। मोहिनी अट्टम से संबंधित फेमस कलाकार हैं डॉक्टर कनक रेले। कनक रेले का संबंध मोहिनी अट्टम से है और इनका हाल ही में जो है निधन हुआ है, तो इसलिए ये एग्जाम में दोबारा भी आ सकता है। नेक्स्ट है व्यवहार माला के प्राचीन ग्रंथ में जो है किस क्लासिकल डांस का उल्लेख किया गया है? तो यहाँ पर मोहिनी अट्टम जो शैली है इसका यहाँ पर जो है उल्लेख किया गया है, ध्यान रखें। और मोहिनी अट्टम आप लोग जानते भी, आपको कहानी सुनाई भी थी पहले भी जब हमने यहाँ पर डांस किए थे सारे ये वाले, तो तब बताया था आपको कि मोहिनी का रूप जो है भगवान विष्णु ने भस्मासुर की जो मृत्यु है उसको करने के लिए रखा था। तो ये कहानी आप लोग को बताई है पहले भी। रंगबती लोक नृत्य जो है उड़ीसा का है। नेक्स्ट है सुनंदा नायर जो हैं ये किसकी फेमस कलाकार हैं? तो सुनंदा नायर जो हैं मोहिनीअट्टम की फेमस कलाकार हो जाएंगी। नूपा नृत्य जो है कहाँ का है? तो मणिपुर का हो जाएगा नूपा नृत्य। नेक्स्ट है प्रेरणा श्रीमाला, प्रेरणा श्रीमाला कथक जो नृत्य है इसकी फेमस कलाकार हैं। एक हार्य, एक हार्य जो है भरतनाट्यम के एकल कलाकार हैं, ध्यान रखें। गुलाबो सपेरा का संबंध किससे है? तो गुलाबो सपेरा जो है कालबेलिया डांस जो है इससे संबंधित है। कालबेलिया डांस राजस्थान में होता है और ये फेमस कलाकार हैं गुलाबो सपेरा। सरोदी सैकिया, शरोदी सैकिया जो हैं ये सत्रिया डांस फॉर्म से संबंधित हैं, एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट है बोरगीत एक संगीत रचना जो है इसका जो प्रयोग है क्षत्रिय नृत्य में इसका प्रयोग किया जाता है। बोरगीत एक संगीत रचना है, इसको जो है सत्रिया जो डांस होता है इसमें करते हैं। देखनी लोक नृत्य कहाँ का है? आपको बताया भी है, गोवा का है। नेक्स्ट है पद्मा सुब्रमण्यम जो हैं भरतनाट्यम से संबंधित हैं और इनको पद्म विभूषण दिया गया है 2023 में, तो ये इंपॉर्टेंट है। पद्मा सुब्रमण्यम भरतनाट्यम की फेमस कलाकार हैं। कर्नाटक के जो यहाँ पर फेमस नृत्य हैं करगा, हुंतरी और सुग्गी जो हैं ये कर्नाटक के लोक डांस हैं, यहाँ पर ध्यान रखें।
अखम लक्ष्मी देवी जो हैं, अखम लक्ष्मी देवी किसकी फेमस कलाकार हैं? तो ये मणिपुर नृत्य की जो है फेमस कलाकार हैं। इसके अलावा गोपिका वर्मा मोहिनीअट्टम की फेमस कलाकार हैं। दीपिका रेड्डी कुचिपुड़ी की फेमस कलाकार हैं। जहाँ पर भी रेड्डी आएगा तो ये मान के चलिए कि ये ये कुचिपुड़ी की होने वाले हैं। मोहिनीअट्टम नृत्य को इसका जो नाम है किस भगवान से मिला है? तो यहाँ पर भगवान जो विष्णु हैं, इन्होंने मोहिनी का रूप धरा था भस्मासुर की मृत्यु के लिए, वहीं से जो है मोहिनीअट्टम जो है इसका नाम मिला हुआ। एग्जाम में ये पूछा गया है, ध्यान रखें आप। सुजाता महापात्र जो हैं ओडिसी नृत्य से संबंधित हैं। सोनम मानसिंह बहुत बार पूछा गया है पेपर में, और ये फेमस हैं भरतनाट्यम और ओडिसी नृत्य दोनों से ये फेमस हैं सोनम मानसिंह, ध्यान रखें आप, बहुत फेमस कलाकार हैं। नेक्स्ट है गरबा नृत्य कहाँ का है? गुजरात का है। और गरबा नृत्य जो है इसको भारत की पंद्रहवीं अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर यूनेस्को के द्वारा घोषित किया गया है। अगर आप लोग पूरे जो है पंद्रह के पंद्रह अमूर्त सांस्कृतिक देखना चाहते हैं तो आप लोग पहले प्लेलिस्ट है उसमें यहाँ पर डिस्कस किया गया, तो आप लोग उसको देख लें। अदिति मंगलदास कथक की फेमस कलाकार हैं। पासी कोकगी जो हैं अरुणाचल प्रदेश का यहाँ पर है, और पासी कोकगी जो अरुणाचल प्रदेश का लोक डांस है, ये ध्यान रखें। लाहो नृत्य जो है मेघालय का है, और इसके अलावा मेघालय में नोगेक्रेम और बेहदी कलम, वांगला ये सब जो है मेघालय से होते हैं। वांगला जो है इसको कहा जाता है हंड्रेड ड्रम फेस्टिवल जो है, वांगला जो यहाँ पर फेस्टिवल है इसको कहा जाता है। अब कुछ हम लोग यहाँ पर पुस्तकें देखने वाले हैं, इंपॉर्टेंट जो पुस्तकें जो रह गई हैं उनको हम लोग यहाँ पर देखेंगे। दिल्ली दूर नहीं है जो पुस्तक है अनीता देसाई की है। The origin of species book जो है चार्ल्स डार्विन की है। एग्जाम में पूछा गया था, अब सब में जो है यहाँ पर डार्विन तो लिखा था सब में, लेकिन कुछ अलग अलग नाम दे, दे दिया गया, जैसे कि जॉन डार्विन, तो यहाँ पर कंफ्यूजन हो सकता है। तो यहाँ पर चार्ल्स डार्विन जो हैं इनकी बुक है the origin of species. Capital and growth book जो है जॉन हिक्स की है। इसके अलावा wealth of nation Adam Smith की बुक है, ध्यान रखें। बिकमिंग जो बुक है मिशेल ओबामा की है। A brief story of time Stephen Hawkins की बुक है। पुस्तक war and peace, war and peace book जो है लियो टॉलस्टॉय की है, ध्यान रखें। रेवोल्यूशन 2020 चेतन भगत की बुक है। Next, the general theory of employment interest and money 1936 में इसका प्रकाशन हुआ था और ये फेमस बुक है जॉन मेनार्ड कीन्स की। तो ये ध्यान रखें, एग्जाम में बहुत बार पूछी गई है जनरल थ्योरी ऑफ एम्प्लॉयमेंट। और अगर आप लोग एम्प्लॉयमेंट के बारे में जो है इकोनॉमिक्स में पढ़ते हैं, ब्रह्मास्त्र बैच का जो यहाँ पर इकोनॉमिक्स का चैप्टर था उसको यहाँ पर डिस्कस किया गया है, तो आप लोग उसको भी अलग से देख सकते हैं, चैनल पर आपको मिल जाएगा।
पुस्तक फाइव पॉइंट समवन जो है चेतन भगत की है। India the future is now book Shashi Tharoor की है। इसके अलावा मैं हिंदू क्यों हूँ बुक जो है शशि थरूर की ही है। नील दर्पण बुक दीन बंधु मित्र की है, ध्यान रखें। क्यों चोटे नामक उपन्यास, क्यों चोटे नामक उपन्यास जो है सलमान रुश्दी का है, ध्यान रखें। What happens book जो है हिलेरी क्लिंटन की है। नेक्स्ट है वेदों की पुस्तक आर्कटिक होम जो है बाल गंगाधर तिलक की है। इसके अलावा गीता रहस्य जो है बुक बाल गंगाधर तिलक की है, बहुत बार पूछी गई एग्जाम में। The blue umbrella Ruskin Bond की बुक है। सबका साथ सबका विकास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की बुक है, ध्यान रखें। रज्मनामा जो है युद्धों की पुस्तक है और ये महाभारत का अनुवाद है और इसका अनुवाद, महाभारत का अनुवाद जो है अकबर के टाइम पर किया गया था रज्मनामा के नाम से, ध्यान रखें। रज्मनामा जो है महाभारत का अनुवाद है। The better India, a better India a better world जो है बुक एन आर नारायण मूर्ति की है, ध्यान रखें। वी आर डिस्प्लेस्ड बुक जो है मलाला यूसुफजाई की है। कंबन ने जो है रामायण जो लिखी है, कंबन रामायण जो है ये लिखी गई है तमिल भाषा में, ध्यान रखें। The banyan tree, the banyan tree Guru Rabindranath Tagore की बुक है। A love song from north, a love song from north, my dead dream in the forest जो यहाँ पर कविताएं हैं ये सरोजनी नायडू की हैं। नेक्स्ट है, और सरोजनी नायडू का बर्थडे जब है तेरह जो है फरवरी को, इस दिन हम लोग राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाते हैं। नेक्स्ट है एनहिलेशन ऑफ कास्ट जो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की बुक है। रंगभूमि जीवन का अखाड़ा मुंशी प्रेमचंद की बुक है। राष्ट्रीय महिला दिवस जो है ये मनाया जाता है सरोजिनी नायडू के बर्थडे के दिन, ये ध्यान रखें आप तेरह फरवरी को, ध्यान रखें। नेक्स्ट है रंगभूमि जीवन का अखाड़ा मुंशी प्रेमचंद्र की बुक है। The quest for equity in development पुस्तक जो है डॉक्टर मनमोहन सिंह की है। Adobe of love Narendra Modi ji की बुक है। गोरा उपन्यास रविन्द्रनाथ टैगोर का है। Pathway to God Mahatma Gandhi ने लिखा है। अदम्य आत्मा पुस्तक जो है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की है। माई मास्टर स्वामी विवेकानंद ने लिखा है। The great Indian novel Shashi Tharoor के द्वारा लिखी गई है। नेक्स्ट है ब्रंट शुगर जो है अवनी दोषी ने लिखा है। My journey transforming dreams into actions APJ Abdul Kalam ने लिखा है। माई ट्रुथ इंदिरा गांधी ने लिखा है। द टेस्टिमेंट्स बहुत बार पूछा गया है, मार्गरेट एटवुड की बुक है। एथिकल रिलीजन बुक जो है महात्मा गांधी ने लिखा है। Waiting for a visa book जो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की है। Beyond the lines Kuldip Nayar ने लिखा है। नेक्स्ट है the room on the roof Ruskin Bond के द्वारा लिखी गई है। The inherent of loss Kiran Desai ने लिखा है। डॉलर बहु पुस्तक जो है सुधा मूर्ति ने लिखा है। इमेजिनरी होमलैंड्स बुक जो है सलमान रुश्दी के द्वारा लिखी गई है। The end of imagination Arundhati Roy ने लिखा है। बीइंग गांधी पारो आनंद ने लिखा है। नेक्स्ट है इम्परफेक्ट जो आत्मकथा है संजय मांजरेकर की है, इम्परफेक्ट, ध्यान रखें। गिफ्ट टू मोनोथिज्म राजा राममोहन राय ने लिखा है। गिफ्ट टू मोनोथिज्म राजा राममोहन राय के द्वारा लिखी गई है। मानसरोवर पुस्तक मुंशी प्रेमचंद्र ने लिखा है। दुर्गेश नंदिनी उपन्यास बंकिम चंद्र चटर्जी का है। इसके अलावा आनंद मठ भी बंकिम चंद्र चटर्जी का है। The pregnancy Bible Kareena Kapoor ने लिखा है। The seven science of being a mother Tahira Kashyap Khurana के द्वारा लिखी गई है। Two G saga unfolds Andimuthu Raja ने लिखा है। टू जी सागा वही जो टू जी स्कैम हुआ था कांग्रेस के टाइम पर, तो वही है two G saga unfolds Andimuthu Raja ने लिखा है। नेक्स्ट है एलिफेंट इन द वॉम्ब जो है कल्कि कोचलिन ने लिखा है। एलिफेंट इन द वॉम्ब कल्कि कोचलिन ने लिखा है। A shot at history, a shot at history my obsessive journey to Olympic gold, Olympic gold Abhinav Bindra का है। अ शॉट एट हिस्ट्री, क्योंकि अभिनव बिंद्रा जो है भारत के लिए व्यक्तिगत ओलंपिक में पहला गोल्ड अभिनव बिंद्रा ने ही जीता है, ध्यान रखें ये भी पॉइंट। सो आई होप आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी। इसका पीडीएफ आप लोग को टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, आप लोग उसको वहाँ पर ज्वाइन कर लें और आप लोग अपना सपोर्ट बनाए रखें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर अपने दोस्तों को भी ज़रूर बताएं। और यहाँ पर कंप्लीट स्टैटिक होने वाला है तो आप लोग ज़रूर अपना सपोर्ट करते रहें। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें। धन्यवाद, जय हिंद।